Hello my beautiful soul family, hope you all are very fine and enjoying your life. Welcome to this channel the sun tarot 7777। मैं प्रे करती हूँ कि आप सभी लोग बहुत खुश रहें और आप सभी लोगों के सारे विशेष पूरे हो जाएं और जैसे ज़िंदगी आप चाहते हैं वैसे ज़िंदगी आपको मिले, आपकी लाइफ बहुत ही ब्यूटीफुल एंड लग्जरियस हो। वेल, आज का जो हमारा टॉपिक है जिसमें कि आपको ये पता चलेगा कि जिसके बारे में आप सोच रहे हैं वो आपके बारे में क्या सोचते हैं, उनकी करंट फीलिंग क्या है, पर्सन ऑन योर माइंड, मतलब कि जो आपके करंट पार्टनर हैं उनकी भावनाएं, आ-, आपके लिए फीलिंग्स क्या है, आपके लिए क्या अनकही बातें हैं जो वो आपको कहना चाहते हैं, क्या है उनके मन में आपके लिए लव लेटर्स, वो सब भी मैं आपको यहाँ पे डिटेल में बताने वाली हूँ। ठीक है, ये जो आपकी रीडिंग है ये, अ, जनरल रीडिंग है एंड कलेक्टिव रीडिंग है। ठीक है, यहाँ पे आपको कोई सिलेक्शन नहीं करना, सिर्फ और सिर्फ आपको देखना है अपने पर्सन को ध्यान में रख के जो भी आपके करंट पर्सन है। यहाँ पे आपकी candlewax reading होगी, डिटेल में मैं सब कुछ आपको बताने वाली हूँ कि अभी आपके पर्सन आपको लेकर क्या सोच रहे हैं और आगे की इस पर्सन की क्या प्लानिंग हो सकती है। यहाँ पे अगर फर्स्ट सेकंड थर्ड मैरिज वाले हैं टाइम, ये आप को-, कोई भी देख सकते हो। ठीक है, सिंपली सी यहाँ पे ये बात है कि आप जिसके लिए भी देखना चाहते हैं, चाहे आपके क्रश हो या कोई पार्टनर हो, आप आराम से इस रीडिंग को देख सकते हैं। उनको ध्यान में कीजिए और बिल्कुल पॉजिटिव हो जाइए। लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, अलाइन हो जाइएगा इससे। अगर आप मुझसे अलाइन हो जाएंगे तो आपके लिए बिल्कुल परफेक्ट मैसेज आएगा कि आपके पर्सन क्या सोच रहे हैं। सो लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और साथ साथ personal reading के लिए कॉन्टैक्ट कर सकते हैं मेरे Gmail एंड insta आईडी के थ्रू, जो कि मैंने आपको स्क्रीन पर शो कर दिया है। किसी भी टॉपिक पर रीडिंग आप ले सकते हैं और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको Gmail एंड insta आईडी का चैनल लिंक मिल जाएगा। Okay, so please God give me accurate message for my dear viewers. बताइए जो भी मेरे व्यूअर्स देख रहे हैं उनके करंट पर्सन क्या सोच रहे हैं, उनके मन में क्या भावनाएं चल रही हैं। सबसे पहले मुझे यहाँ पे ये दिखाई दे रहा है कि आप दोनों के बीच में बहुत ही ज़्यादा डिसएग्रीमेंट होता है। डिसएग्रीमेंट कहने का मतलब है कि आप लोग एक दूसरे के बात से एकदम बिल्कुल, अ, भिन्न हो जाते हैं, एकदम अलग हो जाते हैं। वो कुछ और बोलते हैं, आप कुछ और बोलते हो। ठीक है, हो सकता है शादी का कमिटमेंट आप दे रहे हो, वो नहीं दे रहे हैं, आप ध्यान दे रहे हो, वो ध्यान नहीं दे रहे हैं। तो बहुत ज़्यादा मुझे यहाँ पे डिसअग्री की एनर्जी दिखाई दे रही है। आपके पर्सन का नेम इनिशियल के हो सकता है, वाई हो सकता है, जेड हो सकता है, टी हो सकता है, एफ भी दिखाई दे रहा है, एल तो डेफिनेटली होगा, वाई भी यहाँ पे हो सकता है। ठीक है, और आपके पर्सन की अगर ज़ोडिएक साइन की बात की जाए तो मुझे यहाँ पे स्कॉर्पियो दिखाई दिया, लिब्रा दिखाई दिया, पाइसेस दिखाई दिया एंड सैजिटेरियस दिखाई दे रहा है। कैप्रिकॉन एंड टॉरस भी हो सकता है। Please God give me accurate message for my dear viewers. क्या सोच रहे हैं मेरे व्यूअर्स के पर्सन? देखिए, इनको अभी बहुत ज़्यादा ध्यान इस चीज़ पे जा रहा है कि कैसे हम लड़ाई झगड़े करते थे। अब आप इनके साथ हो या ना हो, लो कॉन्टैक्ट हो या नो कॉन्टैक्ट हो, ये बहुत कुछ सोच रहे हैं, वो मैं आपको बता रही हूँ। तो यहाँ पे सबसे पहले ये दिखाई दे रहा है कि आपके पर्सन बहुत ही ज़्यादा जो आपसे डिसअग्री करते थे, आपकी बातें नहीं मानते थे, इग्नोर कर देते थे, वो सब बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं। अपनी गलतियों के बारे में ये पर्सन बहुत ही ज़्यादा सोच रहे हैं। ठीक है, इन्होंने मतलब देखिए एक चीज़ है कि इस पर्सन के अंदर ईगो है और इस ईगो को साइड नहीं रखते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे इनका मतलब कुछ ऐसा डिसीजन ना लेते हुए देख पा रही हूँ कि अपने ईगो को वो साइड में रख रहे हैं और आपके साथ एक नई शुरुआत करना चाहते हैं, ऐसा भी यहाँ पे पॉसिबल होते हुए दिखाई पड़ रहा है। तो आपके जो पर्सन है वो डेफिनेटली कुछ ना कुछ बड़ा स्टेप ले सकते हैं, लेकिन इनकी जो फीलिंग है, डीप फीलिंग है, वो तो मैं आपको पहले बता दूँ, ठीक है। तो मुझे यहाँ पे ऐसा लग रहा है कि इनको मतलब ये फील हो रहा है कि हम ज़्यादा निगेटिव रहे, हमें पॉजिटिव रहना चाहिए था, हमें पॉजिटिव साइड्स को देखना चाहिए था। इन सारी चीज़ों का इनको एहसास हो रहा है। हो सकता है आप इनसे ऑनलाइन मिले हो, ऑनलाइन आप दोनों की बातें होती हो, फॉरेनर हो सकते हैं या फॉरेन में आप रहते हो, ऐसा मुझे यहाँ पे दिखाई दे रहा है। तो ये अभी के टाइम में बहुत ही ज़्यादा अकेले ही टाइम स्पेंड कर रहे हैं और ऐसा भी नहीं है कि अपने काम वाम को छोड़ दिए और बस आपके बारे में सोच रहे हैं। नहीं, ये पर्सन अपने काम को भी कर रहे हैं, साथ साथ उस काम को करते करते बहुत ज़्यादा लोनली फील कर रहे हैं और उस लोनलीनेस को काटने के लिए अपना काम भी कर रहे हैं और साथ साथ आपके साथ जो भी टाइम स्पेंड किया, स्पेशली जो निगेटिविटी रही उसको बहुत याद कर रहे हैं। मतलब ये सोच रहे कि कैसे हम निगेटिव रहते थे, जब हमें पॉजिटिव रहना चाहिए था, जब हमें अपने रिलेशनशिप को बचाना चाहिए था या सेव करना चाहिए था या ब्यूटीफुल बनाना चाहिए था इमोशनली, फिजिकली, मेंटली, ठीक है, हर तरह की इंटीमेसी को डेवलप करना चाहिए था, उस वक्त हम लोग लड़ाई झगड़े कर रहे थे। तो ये चीज़ इस पर्सन को एहसास हो रहा है अभी के अभी, ये इनकी करंट फीलिंग दिखाई दे रही है। जब भी आप इस रीडिंग को देखोगे ये आपसे डेफिनेटली रेजोनेट करेगी और आपको बहुत सारे, अ, गाइडेंस एंड इन्फॉर्मेशन देगी, ठीक है। इस तरीके से अगर आप खुद अपने बारे में या किसी के बारे में जानना चाहते हो, personal reading ले सकते हो, ठीक है। आपकी डिटेल personal reading होगी और आपको टिप्स एंड गाइडेंस भी मिलेगा, रेमेडीज़ भी मिलेगा कि कैसे अपने लव लाइफ को आप फिर से ब्यूटीफुल बना सकते हैं, रिकॉन्सिलेशन कर सकते हैं। अब मैं यहाँ पे आपको बताना चाहती हूँ कि आपके जो पर्सन है वो आपके लिए ये भी फील कर रहे हैं जैसे कि, अ, आपके ड्रीम्स को पूरा करना चाह रहे हो, ठीक है, क्योंकि कभी किसी का कोई ड्रीम पूरा हो जाए तो इससे बड़ी बात क्या हो गई। तो वो आपके ड्रीम को छूना चाहते हैं, ड्रीम को पूरा करना चाहते हैं। जो इनसिक्योरिटीज़ आपके अंदर है, जो इनसिक्योरिटीज़ इनके अंदर है, उस इनसिक्योरिटी को ये पर्सन ख़त्म करना चाह रहे हैं। और यहाँ पे मैं आपको बताना चाहती हूँ कि ये बहुत जेन्युइन फीलिंग रख रहे हैं, ठीक है। जेन्युइन फीलिंग इसलिए रख रहे हैं क्योंकि इन्होंने आपके जेन्युइन फीलिंग को देख लिया, इन्होंने ये जान लिया कि आपसे ज़्यादा इस पर्सन को कोई भी प्यार नहीं कर सकता, इसीलिए ये पर्सन आपके लिए जेन्युइन होते हुए दिखाई दे रहे हैं, ये चीज़ों को समझते हुए दिखाई दे रहे हैं। मतलब इनकी ये इच्छा हो रही है कि अब मैं चीज़ों को समझूंगा, अब मैं चीज़ों को लेकर जेन्युइन होऊंगा, अब मेरी फीलिंग डीप होगी। तो मतलब आपके जो पर्सन है वो बहुत ज़्यादा इंगेज्ड होते हुए दिखाई दे रहे हैं, मतलब कि बहुत ही ज़्यादा डीपली एंड मीनिंगफुल कॉन्वर्सेशन आपके साथ स्टार्ट होने वाला है इस पर्सन का। ये पर्सन आपके साथ कोई बहुत डीप एंड मीनिंगफुल कॉन्वर्सेशन करने वाले हैं, इसमें इंगेज होते हुए दिखाई दे रहे हैं। और जो कॉन्वर्सेशन आगे आने वाले टाइम में दो तीन दिनों के अंदर जो करेंगे या दस दिन के अंदर, मुझे ऐसा लग रहा है ये कॉन्वर्सेशन बहुत लंबे टाइम तक चलेगा। जैसे अगर आप इनसे दोपहर में बात करना शुरू करोगे तो शाम हो जाएगा, या शाम में शुरू करोगे तो रात हो जाएगा, या रात करोगे तो रात में आप दोनों की कॉन्वर्सेशन शुरू होगी तो मॉर्निंग हो जाएगी। तो पाँच छः घंटे हो सकता है लगातार आप इस पर्सन से बात करने वाले हो और जो भी इश्यूज आप दोनों के बीच में रहे हैं वो ख़त्म होते हुए दिखाई दे रहे हैं, क्योंकि आप दोनों के बीच में, आप दोनों के मन में स्पेशली इतने ज़्यादा मतलब क्लटर मच चुका है ना, या फिर ग्रजेस आपने होल्ड करके रखा है या उन्होंने जो होल्ड करके ग्रजेस रखा है, ठीक है, वो ग्रजेस को रिमूव करने में या फिर अपने लाइफ से हटाने में, ठीक है, बहुत टाइम लग सकता है। तो कॉन्वर्सेशन कर करके कर करके आप दोनों जो भी निगेटिविटी है उसको ख़त्म करोगे, ये चीज़ यहाँ पे दिखाई दे रहा है। उसके बाद, ठीक है, आप जो है इस रिश्ते को सेलिब्रेट करने वाले हैं, इसलिए बिकॉज आपके पर्सन की थिंकिंग बदल रही है। ये पर्सन आपके लिए डेफिनेटली बहुत ज़्यादा सेंशुअल मतलब सेक्सुअल कनेक्शन भी फील करना चाह रहे हैं, मतलब ये चाह रहे हैं आपको टच करना, आपको फील करना, आपके साथ बैठना उठना, ये भी इनके लिए इनफ होगा। ऐसे इस पर्सन की एनर्जी दिखाई दे रही है। स्पेशली अभी के टाइम में ये पर्सन मुझे दिखाई दे रहा है कि अपने इमोशंस को जो भी हाई और लो अभी हो रहा है वो आगे आने वाले कुछ दिनों के अंदर बहुत फ्रीली, ठीक है, अपने फीलिंग्स को एक्सप्रेस करने वाले हैं। और यहाँ पे आप दोनों के बीच में हो सकता है रिस्पेक्ट नाम की चीज़ नहीं है, आपके पर्सन आपकी रिस्पेक्ट नहीं करते हैं, तो यहाँ पे आगे आने वाले टाइम में एक बहुत डीप रिस्पेक्ट आप दोनों के बीच में डेवलप हो रहा है और आप दोनों एक दूसरे के लिए ये रिस्पेक्ट को डेवलप कर रहे हैं, ठीक है। आपके पर्सन भी आपको रिस्पेक्ट करेंगे और आप भी उनको रिस्पेक्ट करेंगे। तो यहाँ पे मुझे ऐसा लग रहा है कि बहुत ज़्यादा ये माफ़ी मांगेंगे आपसे, ठीक है, अपने रिग्रेट, जो रिग्रेट इन्होंने किया, जो यर्निंग, जो तड़प इस पर्सन के अंदर है, ठीक है, उस तड़प की वजह से इस पर्सन के अंदर रिग्रेट पैदा हो रहा है और रिग्रेट पैदा हो रहा है तो ये अपने रिग्रेट को लेकर आपकी तरफ आ रहे हैं और उस रिग्रेट को एक्सप्रेस करते हुए दिखाई दे रहे हैं। और साथ साथ हर एक रिश्ते में कुछ ना कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती है। फॉर एग्जाम्पल, आप किसी बच्चे को गोद ही ले लें तो कितने सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ आ जाएंगी, या फिर आपके खुद के ही बच्चे हो, या फिर हो सकता है कुछ दिनों के लिए आप अपने बहन की बच्चे को ले लिए गोद, मतलब या फिर रख लिए, ठीक है, फॉर एग्जांपल आप उनको रख के उनकी सेवा करो तो रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ आ जाएगी। उसी तरीके से क्या होता है, रिलेशनशिप जो होता है ना, दो जो पार्टनर होते हैं लवर्स, उनके बीच में बहुत डीप, बहुत ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती है। आपके पर्सन तो शायद उस रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को कभी नहीं समझे, ठीक है। आपने समझा, आपने अपने सारे रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ निभाए, आपने फाइनेंशियली भी हेल्प किया, आपने इमोशनली भी हेल्प किया, आपने फिजिकली, मेंटली हर तरीके से इस पर्सन को सपोर्ट किया, इन्होंने तो कुछ नहीं किया, ठीक है। और इसी बात का इनको एहसास उस वक्त भी था जब आप करते थे हेल्प और ये कुछ नहीं करते थे, ठीक है। लेकिन अब भी जो है आपको खो दिए हैं तो अब और डीप एहसास हो रहा है और इनको ऐसा लग रहा है कि नहीं, मुझे कुछ अपने लाइफ में बड़ा करना चाहिए था, मुझे कुछ करना चाहिए था अपने पार्टनर के लिए भी, जैसे मेरे पार्टनर मेरे लिए मर मिटती थी, तो आपके जो पर्सन है वो आपके पास जैसे कि बैठ चुके हैं, ठीक है, घुटनों के बल बैठ के जैसे कि वो इस रिलेशनशिप की वैल्यू करते हुए दिखाई दे रहे हैं और आपसे माफ़ी मांग रहे हैं, ठीक है। तो ये कहना चाहते हैं, यहाँ पे मुझे एक एनर्जी दिखाई दे रही है, वो ये है, I hope you can forgive me, तो मुझे माफ़ कर सको। कुछ ऐसी बहुत बड़ी गलती हो सकता है इस पर्सन से हो गई हो, या इन्होंने बहुत ज़्यादा आपके सामने एंगर दिखा दिया हो, कुछ भी फ्लो फ्लो में उल्टी सीधी बातें आपको कह दी हो, उस चीज़ का इस पर्सन को अंदर अपने अंदर बहुत ज़्यादा रिग्रेट फील हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे फ्यूचर की बात की जाए कि फ्यूचर में ये पर्सन कौन सा कैसा स्टेप ले सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले तो माफ़ी से एक शुरुआत करेंगे। दूसरा मैंने यहाँ पे ये भी बताया कि शायद ये कोई ड्रीम आपने हो सकता है इनसे डिस्कस किया हो कि मुझे ये चाहिए, मुझे वो चाहिए। कभी बातों बातों में आपने बोला होगा कि मैं, मेरे पास जब ये होंगे, पैसे वैसे होंगे तो मैं ये चीज़ कर लूँगी, मैं घर खरीद लूँगी या फिर मैं ये नेकलेस खरीद लूँगी, कुछ ऐसा आपने बोला होगा। अपने जेंडर के अकॉर्डिंग कर लीजिएगा, अपने पसंद के अकॉर्डिंग भी कर लीजिएगा। जो भी आपने पसंद इस पर्सन से डिस्कस किया है वो पसंद आपके सामने प्रस्तुत करने वाले, वो पसंद आपके सामने ये इंसान रख देंगे। आप दोनों के बीच में बहुत ज़्यादा डिफरेंस था, लड़ाई होती थी तो आप हर्ट होते थे, लड़ाई होती थी तो आप सैड होते थे, प्यार आप ज़्यादा करते थे, अपसेट आप ज़्यादा होते थे, सब कुछ ज़्यादा ज़्यादा हाई हाई आपके तरफ से रहा और इनके तरफ से हमेशा सब कुछ लो रहा, ठीक है। तो यहाँ पे जो एनर्जी है जो बहुत ज़्यादा डिफरेंट था दोनों का और इक्वालिटी नहीं थी, वो इक्वालिटी आप दोनों के रिश्ते में मुझे यहाँ पे आते हुए दिखाई दे रही है। और सबसे इम्पॉर्टेंट, ये इंसान कभी इतने ज़्यादा ईगोस्टिक थे, हो सकता है कि आपके पर्सन ईगोस्टिक हो थोड़े बहुत, तो इसीलिए पर्सन अपने फीलिंग को एक्सप्रेस नहीं करते थे। लेकिन अब मुझे यहाँ पे ऐसा लग रहा है कि ये इंसान अपनी फीलिंग को बहुत ज़बरदस्त तरीके से एक्सप्रेस करने वाले हैं आपके सामने। तो ये मैं यहाँ पे कुछ ऐसे ब्यूटीफुल बटरफ्लाई के साइन देख पा रही हूँ, ठीक है। बटरफ्लाई के साइन यहाँ पे ये बता रहे हैं कि फाइनली यहाँ पे कुछ ऐसे साइन आपको देखने को मिलेंगे, या फिर अगर साइन नहीं भी मिल रहा है कहीं भी, जैसे फेदर वगैरह हो गया, अगर नहीं भी मिल रहा है तो ये फाइनली यूनिवर्स एंड डिवाइन आपको ये बता रहे हैं कि आप दोनों का रिश्ता बहुत ज़्यादा हील हो रहा है, ठीक है। रिश्ते में जितनी भी कड़वाहट थी या फिर कुछ भी था, हील हो रहा है। अब कैसे हील हो रहा है वो भी बता दीजिए मेरे व्यूअर्स को। जल्दी से लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिए, अलाइन हो जाइए। personal reading के लिए कांटेक्ट कर सकते हैं मेरे Gmail एंड insta आईडी के थ्रू, जो कि मैंने आपको स्क्रीन पर शो किया है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको Gmail एंड insta आईडी का जेन्युइन लिंक मिलेगा, ठीक है। फेक एंड फ्रॉड से अवेयर रहिएगा, मैं नंबर नहीं देती हूँ, दुनिया के किसी भी कोने में है, आप लोग बुकिंग कर सकते हैं। मुझे यहाँ पे ये दिखाई दे रहा है एक तो खुद की निगेटिविटी और एक आपकी निगेटिविटी, ठीक है। दोनों की ही निगेटिविटी को ये पर्सन बहुत मेच्योर होकर हैंडल करते हुए दिखाई दे रहे हैं। तो कहीं ना कहीं यहाँ पे मेच्योरिटी बहुत ज़्यादा डेवलप हो रही है और उसके साथ साथ डेवलप हो रहा है एक हेल्दी रिलेशनशिप आप दोनों के बीच में। ये चीज़ यहाँ पे क्लियरली दिखाई दे रहा है। उसके बाद कुछ और भी एनर्जी है यहाँ पे, वो भी मैं देख लेती हूँ। So please God give me accurate message.
Please God give me accurate message. Okay, मुझे यहाँ पे ऐसा लग रहा है कि आप दोनों के बीच में आर्गुइंग, फाइटिंग एंडलेसली होती थी, पर अब जेन्युइनली ये पर्सन रिजॉल्व करना चाहते हैं इस कॉन्फ्लिक्ट को और सब कुछ ठीक करते हुए मुझे यहाँ पे बहुत ज़्यादा दिखाई दे रहा है। इस पर्सन का नेम इनिशियल मुझे ए एंड एस भी दिखाई दे रहा है, ठीक है। अब यहाँ पे मैं आपको बताऊंगी कि क्या है इस पर्सन की प्लानिंग, ठीक है, किस तरीके से यह प्यार करते हैं, क्या है इस पर्सन के मन में। Please God give me accurate message for my dear viewers. First, wow, देखिए मुझे यहाँ पे ऐसा लग रहा है कि आपके पर्सन आपको एक इम्प्रेस की तरह मानते हैं, ठीक है। आपको ये पर्सन एक दुल्हन के रूप में या फिर कह सकते हैं दुल्हा के रूप में देखना चाहते हो, ऐसी एनर्जी मुझे यहाँ पे क्लियरली दिखाई दे रही। सो इम्प्रेस की एनर्जी ये बता रही है कि आपके पर्सन के अंदर जो मदर फिगर या एक मदर नेचर, मदर नेचर क्या होता है, केयर करना, प्यार करना, इमोशंस होना, फीलिंग होना, जो था ही नहीं या फिर था भी तो दबा हुआ था, डेवलप नहीं हो रहा था आपके लिए, तो वो जो मदर फीलिंग है इस पर्सन के अंदर वो डेवलप हो रहा है, ठीक है। और ये पर्सन हो सकता है कि आपको रिस्पॉन्स नहीं देते थे, जल्दी बात नहीं करते थे, इग्नोर करते थे, तो अब ये काफ़ी ज़्यादा रिस्पॉन्स जल्दी जल्दी देंगे, जल्दी जल्दी आपके मैसेजेस का रिप्लाई कर रहे हैं, ठीक है। कहीं ना कहीं आप इनकी नीड हो, बन चुके हो कि मुझे तो चाहिए तो चाहिए, ठीक है। तो ये चीज़ अब इस पर्सन को आपसे दूर होकर बहुत ही ज़्यादा फील हो रहा है, ठीक है। ये आपको हंड्रेड परसेंट मेक श्योर करेंगे कि तुम खुश रहो, ठीक है। आपके अंदर ये चीज़ देखेंगे भी कि आप क्लियर है या नहीं, कि उल्टी पुल्टी फिर से थिंकिंग आ रही है, ठीक है। तो यहाँ पे आपके जो पर्सन है, एक चीज़ ये भी था कि आपके जो पर्सन है वो आपको बहुत कम्पीट करने की कोशिश करते थे, आपके साथ कुछ कंपटीशन करने की कोशिश करते थे, लेकिन अब इनको ये एहसास हो चुका है कि हम दोनों साथ ही आगे बढ़ेंगे, ठीक है। हम दोनों को अगर साथ में रहना है, शादी करनी है, तो हम दोनों खुद को थोड़ी कम्पीट करेंगे, हम दोनों एक हो गए ना, हम दोनों को एक एक साथ स्टेप लेना है और आगे बढ़ना है। तो अगर आपके पर्सन ऐसे थे जो कि आपसे कभी-कभी जेलस फील करते थे, आपके पास इतना है और उनके पास कुछ भी नहीं है, ठीक है, या फिर आपको आगे बढ़ते हुए देखे तो आपके पैर को खींचने की कोशिश अगर कर रहे हैं, तो ये सब अब नहीं करेंगे, ओके। एंड ये जो भी मैसेजेस मैं बता रही हूँ ये इनके इंटेंशन की बात की जा रही है और डिवाइन की तरफ से मैसेजेस मिल रहे हैं आपको कि आपके जो पर्सन है वो आपको छोटे-मोटे बातों पर डराते भी रहते थे, ठीक है, तो वो डराना भी इनका बंद होगा। हो सकता है कि आपको वो डराते धमकाते हो, ये बोलते हो कि अगर तुम मुझे छोड़ के चली जाओगी तो मैं ये वो कर लूँगा, ऐसे तो ये सब भी नहीं करेंगे। मतलब एक मैच्योरिटी आना, एक बच्चा वाला रिलेशनशिप नहीं रहेगा, एक अच्छा रिलेशनशिप होगा, बच्चा वाला नहीं अच्छा वाला होगा, ठीक है। ये चीज़ है। अभी मैं यहाँ पे देख पा रही हूँ कि आपके पर्सन कहीं इन्वेस्ट कर रहे हैं, ठीक है। और एक बात मैं और बताना चाहती हूँ, ये पर्सन जो है ना कहीं ना कहीं मतलब इन्वेस्ट कहने का मतलब है एक रिलेशनशिप में ट्राई कर रहे थे, ठीक है, इन्वेस्ट इन द रिलेशनशिप, और वो रिलेशनशिप उनका वर्कआउट नहीं कर पाया, ठीक है। हो सकता है आपके रहते हुए इन्होंने कुछ ऐसा गलती किया हो या फिर आपके पहले भी किया हो, वो इंसान इनके लाइफ में आ गई या आ गया, अपने जेंडर के अकॉर्डिंग कीजिएगा, तो उनका ध्यान इधर उधर हो गया। कुछ लोगों के लिए हो सकता है थर्ड पार्टी। सो यहाँ पे थ्री की एनर्जी भी है, तो मुझे ऐसा लग रहा है कि मे बी आप दोनों के बीच में कुछ थर्ड पार्टी रहा होगा, ठीक है। थर्ड पार्टी की वजह से भी आप दोनों का रिश्ता इधर उधर बिगड़ गया। लेकिन अभी जो आपके पर्सन है वो बहुत ही ज़्यादा, देखिए आपके साथ रहते हुए भी ऐसा हो सकता है कि वो पास्ट मेमोरीज में चले जाते होंगे, पास्ट के पार्टनर के बारे में सोचते रहते होंगे, तो ये तो गलत बात है ना। तो अब इनको ये एहसास हो रहा है कि मुझे प्रेजेंट मोमेंट में जीना चाहिए था, मुझे पास्ट में जाना नहीं चाहिए था। अब ये पर्सन जो है आपके लिए कुछ स्टेप लेंगे। अब देखिए क्या हुआ कि अब आप इनके लाइफ से भी चले गए हो या फिर नो कॉन्टैक्ट है, कुछ भी अच्छा नहीं चल रहा, तो ये पर्सन अब आपके बारे में सोच रहे हैं। इनको पास्ट में रहने की आदत है, ये चीज़ मैं देख पा रही हूँ। हमेशा आपके पास्ट के बारे में भी कुछ कुछ पूछते रहते होंगे। तो बात यहाँ पे ये है कि आपके जो पर्सन है आपको बहुत ही ज़्यादा याद कर रहे हैं। जो भी टाइम स्पेंड किया या जो भी कॉन्वर्सेशन भी आप दोनों के बीच में रहा है वो सारे कॉन्वर्सेशन पढ़ रहे हैं। और अब हमको ये चीज़ इस पर्सन को समझ में आ रहा है कि अब जो है हम लोगों को साथ-साथ रहना होगा और प्रेजेंट मोमेंट में जीना होगा। फ्यूचर के बारे में बहुत ज़्यादा थिंकिंग नहीं करना है, करना है फ्यूचर के बारे में, लेकिन पास्ट के बारे में कुछ भी नहीं। देखिए आपके जो पर्सन है कुछ डेयरिंग का सा, अ, स्टेप लेते हुए आपकी तरफ दिखाई दे रहे हैं। कुछ डेयरिंग स्टेप मतलब ऐसा हो सकता है कि ये पर्सन जो है, अ, हो सकता है पूरी दुनिया के अगेंस्ट जाके आपकी तरफ आ जाए, हो सकता है कि आप गुस्सा चाहे कितना भी हो ये पर्सन आपको मना ले। तो एक charming and darling and beautiful कह सकते हैं, अ, पर्सन, ठीक है, या फिर चार्मिंग लव आपकी तरफ आ रहा है। एक डेयरिंग लव आप अपने लाइफ में अट्रैक्ट कर रहे हैं और ये डेयरिंग लव आपके जो भी पसंदीदा पर्सन है जिसके लिए आप इस रीडिंग को देख रहे हैं वही इंसान से आपको ये डेयरिंग एंड ब्यूटीफुल लव मिलने वाला है, ठीक है। ये रिश्ता ऐसा था कि बहुत ज़्यादा आपको पेन मिला, ठीक है। रिश्ते में क्या होना चाहिए? जॉय होना चाहिए, खुशियाँ होनी चाहिए, इंजॉयमेंट होना चाहिए, एक्साइटमेंट होना चाहिए। वो सब के बजाय आपको पेन ज़्यादा मिला। लेकिन अब आपको क्या मिलेगा? अब आपको इस रिश्ते में ज़्यादा से ज़्यादा आपके पर्सन, अ, खुशियाँ देने की कोशिश करेंगे, जॉय देने की कोशिश करेंगे और पेन धीरे धीरे करके, धीरे धीरे करके ये ख़त्म कर देंगे, ठीक है। जितने भी पेन है, रिश्ते को नहीं ख़त्म करेंगे, पेन को ख़त्म करेंगे। एक चीज़ मैं यहाँ पे आपको बताना चाहती हूँ, इमोशनली, फिजिकली या वर्बली ये पर्सन अगर आपको हर्ट किया है तो उसके लिए हाथ जोड़कर आपके सामने माफ़ी मांगेंगे, क्योंकि बात यहाँ पे यह है ना कि ये पर्सन चीज़ों को, एक एक चीज़ों को एनालाइज कर रहे हैं, समझ रहे हैं कि मेरी गलती कहाँ थी। ये अपनी गलती को देख रहे हैं, सबसे बड़ी बात है। ये कभी भी अपनी गलती को नहीं देखते थे, लेकिन दिस टाइम ये अपनी गलती को देख रहे हैं, तो बहुत अच्छा रिश्ता डेवलप होगा।
अभी आपके जो पर्सन है, मैंने क्या बोला कि देख रहे हैं, यस, इंट्रोस्पेक्ट की एनर्जी है, ये बहुत ही ज़्यादा इंट्रोस्पेक्ट कर रहे हैं, चीज़ों को देख रहे हैं, समझ रहे हैं, अपने आप को भी ठीक कर रहे हैं, अपने आप को भी आपके लायक बनाने की कोशिश कर रहे हैं। इसी वजह से ये कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ, अ, सेल्फ लव में भी मुझे इन्वॉल्व दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। अपने आप को ठीक करेंगे, अच्छा करेंगे, तभी तो ये पर्सन आपके लायक बनेंगे ना। तो ये चीज़ इस पर्सन के अंदर है। एंड देखिए ये पर्सन कैसे बन के आपके सामने आएंगे। तो ये जो पर्सन है देखिए दुखी बहुत है, ये बहुत अबंडेंस सा, बहुत निकाला हुआ सा आपके लाइफ से ये फील कर रहे हैं। आप देख सकते हो कितने तन्हा है, कितने अकेले हैं, कितने लोनली हैं, ठीक है। और हो सकता है कि जिसके लिए आपको छोड़ा हो उसने भी इस पर्सन को बुरी तरह छोड़ दिया है, ठीक है, उसने भी इस पर्सन को, अ, अपने लाइफ से आउट कर दिया, ऐसा भी हो सकता है। तो ये जो जर्नी थी इस पर्सन के लिए ज़रूरी थी, ये जो लेसन था इस पर्सन के लिए ज़रूरी था, क्योंकि ये पर्सन अगर इस लेसन से गुजरते नहीं तो आगे भी धोखा कर सकते थे, क्योंकि आपकी वैल्यू को ही नहीं समझते। तो ये जो लेसन इस पर्सन को मिला ये ज़रूरी इसलिए रहा ताकि आपकी वैल्यू को, आपके प्यार को समझ सके और आपके प्यार की वैल्यू भी कर सके, आपकी फीलिंग की भी वैल्यू कर सके, ठीक है। ये हमेशा आपसे एक्सपेक्टेशन ज़्यादा लगा के रखते थे कि आप करोगे, आप करोगे, आपने किया भी, लेकिन इन्होंने कभी ये नहीं देखा कि, अ, ये कुछ नहीं कर रहा है। तो यहाँ पे आपके पर्सन को इस बात का भी एहसास हो रहा है और ये पर्सन आपके लिए भी कुछ करना चाह रहे हैं। इसीलिए मुझे यहाँ पे ये एक equal love and level headed love बनते हुए दिखाई दे रहा है। आपके पर्सन एक अलग ही पर्सन बन के आपके सामने आ रहे हैं, एक ऐसे इंसान जो कि बहुत ही ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल है, एक ऐसा इंसान जो कि बहुत ज़्यादा रोमांटिक भी है, एक ऐसा इंसान जो कि बहुत सारे, अ, फंडामेंटल वैल्यूज़ को, बिलीव्स को, और डिफरेंसेस को समझ रहा है, ठीक है। ये रिलेशनशिप को किल नहीं करेंगे बल्कि इस रिलेशनशिप को बनाएंगे, ठीक है। जितना भी अपोलोजाइज़ करना हो उतना ज़्यादा ये पर्सन अपोलोजाइज़ करेंगे। ये पर्सन जो है, जो भी आपके ट्रॉमा रहे हैं, आपके आंसुओं को पोंछेंगे। जो भी आप दोनों के बीच में पास्ट एक्सपीरियंस, जो बैड, बहुत ही ज़्यादा बैड पास्ट एक्सपीरियंस रहा है, उसको भी ये पर्सन ख़त्म करने वाले हैं। तो क्या आप दोनों के बीच में होगा, मतलब क्या डेवलप होगा, ठीक है। एक हेल्दी रिलेशनशिप जिसमें कि आप दोनों एक दूसरे के साथ बहुत अच्छे से कम्युनिकेट करेंगे, बिना किसी बॉदरिंग के, बिना किसी, अ, डिसएग्रीमेंट से, ठीक है। अपने डाउट्स को, फियर को, इनसिक्योरिटी को कभी भी थोड़ा बहुत भी मन में आएगा तो शेयर कर दोगे। इससे क्या होगा ना कि आप दोनों, अ, ब्रेकअप से या बैड टाइम से या सेपरेशन से बचोगे, ठीक है। अब यहाँ पे ये चीज़ है इस पर्सन का इंटेंशन, लेकिन अब मैं आपको कुछ यूनिवर्स की तरफ से फ्यूचर बताऊंगी कि फ्यूचर है भी या नहीं इस रिश्ते का, जो आप रीडिंग देख रहे हैं जिसके लिए भी। तो पॉजिटिव हो जाइए, क्योंकि अभी जो मैं कार्ड्स दूंगी वो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो सकता है। और ध्यान रखिएगा कि अपनी personal reading भी आप लोग बुक कर सकते हैं। Gmail and insta ID के थ्रू वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, ज़रूर कॉन्टैक्ट कर लीजिएगा, चाहे दुनिया के किसी भी कोने में हो, कर सकते हो।
ब्लेसिंग्स एंड अबंडेंस, ये रिश्ता आपके लिए ब्लेसिंग है, ये रिश्ता आपके लिए यूनिवर्सल ब्लेसिंग है, ठीक है, आपके लिए भी है और डेफिनेटली उस पर्सन के लिए तो है ही है। ये बात इस पर्सन को समझ में आने वाली है। तो इस रिश्ते में क्या होने वाला है, इस रिश्ते में ब्लेसिंग आने वाला है, इस रिश्ते में अबंडेंस डेवलप होने वाला है, ऐसा यहाँ पे आप देख सकते हैं इस कार्ड में। और क्या होगा इस रिश्ते में, please God give me accurate message. इस रिलेशनशिप में होगा बहुत सारा मेहनत, बहुत सारा काम, बहुत सारा सैक्रिफाइस, बहुत सारा स्टेप लेना, बहुत सारे लोगों से फाइट करना, अगेंस्ट जाना, ठीक है, ये चीज़ है। और ये रिश्ता ऐसा होगा जो कि आपको बहुत कुछ सिखाएगा, अपनी ज़िंदगी को जीना सिखाएगा, अपने काम को करना सिखाएगा। ये जो रिश्ता है आपका इंट्यूशन पे बहुत ज़्यादा टिका हुआ है। तो जब भी आपको कोई इंट्यूशन आए, ठीक है, ऐसा फील हो कि आपके पर्सन अब ठीक हो रहे हैं, अच्छे हो रहे हैं या फ्लर्ट कर रहे हैं, कुछ भी है, तो अपने इंट्यूशन का इस्तेमाल आपको करना है। अपने इंट्यूशन से बहुत ही समझदारी के साथ आगे बढ़ना है। जैसे आपका इंट्यूशन कह दिया कि ये कुछ गड़बड़ कर रहे हैं, तो इनसे अगर आप झगड़ा नहीं कर लो अपने इंट्यूशन के अकॉर्डिंग, आपको झगड़ा नहीं करना बल्कि नॉर्मली पूछना है। अगर सामने से भी देख रहे हो कि धोखा कर रहे हैं तो भी आपको बहुत ज़्यादा गुस्सा नहीं करना है, क्योंकि ये आपके कैरेक्टर को बदलेगा, इसलिए आराम से आपको आगे बढ़ना है। और देखिए सबसे अच्छी एनर्जी यहाँ पे ये है, हीलिंग एनर्जी है। तो हीलिंग एनर्जी आपको ये बता रही है कि ये जो रिश्ता है अभी आपको चाहे कितना भी हर्ट कर रहा हो, लेकिन आगे आने वाले टाइम में ये रिश्ता ही आपको बहुत ही ज़्यादा आपके सारे जख्म पे, जितने भी बॉन्ड्स है उस पर मरहम की तरह काम करेगा ये रिलेशनशिप, ठीक है। इतना ज़्यादा आप दोनों के बीच में प्यार होगा कि लाइक, अ, कभी भी आप इस पर्सन को अपने प्रॉब्लम को शेयर कर दोगे ना कि ऐसा वैसा चल रहा है मेरे लाइफ में, तो इनसे बात करके ही आप हील हो जाओगे। और यहाँ पे आप दोनों की यूनियन होते हुए दिखाई दे रही है। यस, डेफिनेटली रिकॉन्सिलेशन होने वाला है। अगर आपने कोई स्टेप लिया है तो आप पीछे भी स्टेप ले सकते हैं, क्योंकि खुद ही आपके पास आते हुए दिखाई दे रहे हैं। तो आप दोनों के बीच में एक अच्छी फ्रेंडशिप बाउंडिंग भी होनी ज़रूरी है और ये देखते हुए यूनिवर्स जो है आप दोनों के बीच में एक अच्छा फ्रेंडशिप वाला बाउंडिंग भी क्रिएट कर दे रहे हैं, ठीक है। आप दोनों के बीच में बहुत ही अच्छा फ्रेंडशिप बाउंडिंग भी होगा, एक दूसरे को समझोगे। और इस रिश्ते की जो वाइब्रेशन है वो मुझे बहुत ज़्यादा बढ़ते हुए दिखाई दे रही है। देखिए हर एक रिश्ते की कुछ ना कुछ फ्रिक्वेंसी होती है, वही चीज़ यहाँ पे दिखाई दे रहा है कि आपका जो रिश्ते का वाइब्रेशन है वो बहुत ही ज़्यादा हाई होते हुए, डेवलप होते हुए दिखाई दे रहा है। अगर रिश्ते में कोई वाइब्रेशन, कोई बात ही नहीं थी, कुछ ऑरा कुछ भी नहीं था, उसका कोई मतलब एनर्जी ही नहीं था, तो वो एनर्जी डेवलप हो रहा है धीरे धीरे। और आप दोनों के बीच में एक दूसरे को लेकर बहुत ही ज़्यादा दया एंड कंपैशन डेवलप हो रहा है। एंड ये ज़रूरी भी है एक दूसरे के फीलिंग को, देखिए एक दूसरे के दर्द को कैसे समझा जा सकता है, सिर्फ प्यार से नहीं समझा जा सकता है, ठीक है। कंपैशन मतलब दया से ही समझा जा सकता है। अगर किसी इंसान के अंदर दया है, ठीक है, दया है उस पर्सन के अंदर, इमोशन है उस पर्सन के अंदर, दया की इमोशंस अगर उस पर्सन के अंदर है, कंपैशन की इमोशन, तो वो इंसान जिसको नहीं भी जानता है और जिसके फॉर एग्जांपल रोड पे किसी का बहुत बड़ा लाइक घाव हो गया, ठीक है, मरहम लगाना है, ठीक है, और किसी इंसान के अंदर वो पेशेंस है, वो कंपैशन है, ठीक है, वो इमोशन है, तो वो उसकी मरहम पट्टी करके उसको ठीक कर देगा। क्यों? क्योंकि उसके अंदर वो दया है इंसानियत के लिए। एग्जैक्टली यही दया आपके अंदर भी होगी अपने पर्सन के लिए, क्योंकि कभी भी आपके पर्सन दुखी होंगे तो आप उनका आंसू पोंछते हो ना। एग्जैक्टली आपके पर्सन के अंदर ये कंपैशन नहीं था आपके लिए, तो ये जो कंपैशन है आपके पर्सन के अंदर आपके लिए डेवलप हो रहा है। मतलब कभी भी आप रोते थे ना तो ये आपको रोते हुए छोड़ देते हैं, ये एनर्जी मैंने देखा है, ठीक है। रोना है तो रोए, रहना है तो रहे, नहीं रहना है तो ना रहे, जाए यहाँ से। तो बहुत क्रूएल कह सकते हैं कि थे आपके पर्सन, ठीक है। लेकिन अब इनके अंदर वो बात, वो दया आ रही है, वो कंपैशन आ रहा है। अच्छा ये रो रही है, मुझे इसके रोने के रीज़न को जानना चाहिए, मुझे इसके आंसू को पोंछना चाहिए, मुझे सब कुछ छोड़ छाड़ कर इसके साथ हो जाना चाहिए। तो ऐसा वाला फीलिंग इस पर्सन के अंदर डेवलप होते हुए दिखाई दे रहा है। वेल, देखते हैं कि आपके पर्सन आपको कौन सा सॉन्ग डेडिकेट कर रहा है। अभी के अभी बिल्कुल पॉजिटिव हो जाइए, लाइक एंड सब्सक्राइब कर लीजिए, अलाइन हो जाइए, फैमिली मेम्बर बन जाइए। सॉन्ग की बात की जाए तो ये पर्सन आपको डेडिकेट कर रहे हैं। टू सॉन्ग है यहाँ पे आपका, वो है आपका cry for me, treat you better. मतलब ये कहना चाहते हैं treat you better by Shawn Mendes, and यहाँ पे आप देख सकते हो cry for me by Camila Cabello, ठीक है। दोनों ही पार्टनर जो सिंगर है, पार्टनर थे, ठीक है, दोनों का ही सॉन्ग आपके पर्सन सुन रहे हैं। हो सकता है इनकी भी स्टोरीज देख रहे हो, क्योंकि इन दोनों के बीच में बहुत प्यार था, शॉन मेंडिस एंड कैमिला कैबेलो के बीच में। तो एग्जैक्टली यहाँ पे आपके पर्सन भी जो है ये सारे सॉन्ग सुन रहे हैं और इनको ये रियलाइज़ हो रहा है कि आप डिज़र्व करते थे एक जेंटलमैन, एक बहुत अच्छा इंसान, ठीक है। आपके टाइम को इन्होंने बर्बाद किया है, आपने बहुत ज़्यादा रो रो कर समय बर्बाद किया है, ठीक है। ये सब ये पर्सन जो है ठीक करना चाहते हैं और ये कहना चाहते हैं yes I know I can treat you better, मुझे पता है कि मैं तुम्हें अच्छे से ट्रीट कर सकता था, ठीक है। और ये जो है यहाँ पे ऐसा हो सकता है आप भी चाहते होगे, आप ये सोचते होगे कि खास मेरे पर्सन भी मेरे लिए रोते, मैं तो इतना रोती हूँ पर मेरे पर्सन को तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, पर आपके पर्सन को भी फ़र्क अब पड़ने वाला है। Just the way you are by Bruno Mars, ये सॉन्ग भी आपके पर्सन आपको डेडिकेट कर रहे हैं और ये कहना चाहते हैं बेबी यू आर अमेजिंग, तुम जैसी हो या तुम जैसे हो मैं तुम्हें वैसे ही प्यार करूँगा, मुझे तुम्हारा फेस बहुत पसंद है, मुझे तुम बहुत अमेजिंग लगती हो, तुम मुझे स्टार की तरह लगती हो। इस तरीके से आपके पर्सन आपको, अ, डेडिकेट कर रहे हैं ये तीनों सॉन्ग, और तीनों सॉन्ग के थ्रू भी कुछ कहना चाहते हैं, तो वो मैंने आपको बताया, ठीक है। अब देखते हैं क्या है इस पर्सन की अनकही बातें। Please God give me accurate message, अनकही बातें बता दीजिए।
What I am today is all because of you. आज मैं जो भी हूँ वो सिर्फ और सिर्फ तुम्हारे वजह से हूँ। उसके बाद है इनका कहना, I am vulnerable to show my real self. इन्होंने हो सकता है अपनी रियलिटी ही छुपा ली है, अपनी आइडेंटिटी ही छुपा ली है। ये कोई और इंसान बन के आपके सामने आए थे, ऑनलाइन मिले हों, ठीक है, और अब ये बहुत वल्नरेबल हो चुके हैं अपने रियल सेल्फ को दिखाने में, कमज़ोर से। Hope you will understand me. इसीलिए कहना चाहते हैं कि होप कि मैं जब तुम्हें अपने रियल सेल्फ को दिखाऊंगा और रीज़न बताऊंगा कि क्यों मैंने अपने रियल सेल्फ को छुपाया, तो तुम शायद समझोगे, तुम मेरे सिचुएशन को समझोगी और मुझे माफ़ करोगे। उसके बाद ये कहना चाहते हैं, no one can ever take your place in my heart. तुम्हारी जगह जो मेरे दिल में है वो जगह कोई नहीं ले सकता और वैसा जगह कोई बना भी नहीं सकता मेरे दिल में, ठीक है। मेरे दिल में पूरी की पूरी जगह तुम्हारी है, ठीक है। ये मैं, अ, पहले तो नहीं बना के रखा था पूरी की पूरी जगह तुम्हारी, लेकिन अब पूरी की पूरी जगह जो है वो तुम्हारी ही है। अब क्या कहना चाहते हैं, your silence is killing me. यहाँ पे ऐसा है कि आप हमेशा इस पर्सन को कुछ ना कुछ, कुछ ना कुछ बोलते रहते थे, कुछ ना कुछ सुनाते रहते थे, लेकिन अब आपने भी सोच लिया कि अब मैं नहीं बोलूँगी, अब जितना मुझे बोलना था मैंने बोल लिया, अब सामने वाले को मतलब लाइक जो भी नहीं रंगता, समझ ही नहीं आता, तो मैं क्या ही बोल के करूँ। आपका ऐसा कुछ सिचुएशन हो गया है, तो अब आप नहीं बोलने वाले, अब बोलने वाले हैं आपके पर्सन, ठीक है। और इनको बहुत मतलब बुरा लगता है कि आप क्यों नहीं बोलते हो, आपकी साइलेंस इनको अंदर ही अंदर मारती है, ठीक है। I have many responsibilities other than love. ये जो है अपने ही चक्कर में थे, ये जो है अपने ही बारे में सोचते रहते थे, ठीक है। ये कहना चाहते थे कि मेरे पास पहले बहुत सारे रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ थे, प्यार से ज़्यादा मैंने उन सारी चीज़ों को वैल्यू दिया, लेकिन अब मैं तुम्हें बहुत ज़्यादा पसंद करता हूँ, मेरे से गलती हुई, मुझे माफ़ करना। Some people don't want to see us together. बहुत सारे लोगों ने मुझे भड़काने की भी बहुत ज़्यादा कोशिश की है, बहुत सारे लोगों ने अलग भी हम दोनों को करने की कोशिश की है, बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो हम दोनों को साथ में नहीं देखना चाहते, ऐसा यहाँ पे आपके पर्सन कह रहे हैं। उसके बाद आपके पर्सन कहना चाहते हैं thank you for the reason I smile. देखिए जाते जाते आपके पर्सन ये कहना चाहते हैं तुम ही वो हो जिसकी वजह से मैं आज स्माइल कर पाता हूँ या कर पाती हूँ, ठीक है। तो इस तरीके से आपके पर्सन आपको ये अनकही बातें एंड लव लेटर देना चाहते थे। तो जल्दी से लाइक एंड सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आप इस तरह के ब्यूटीफुल रीडिंग के लिए और personal reading के लिए कॉन्टैक्ट कर सकते हैं मेरे Gmail और insta आईडी के थ्रू, जो कि मैंने आपको स्क्रीन पे शो कर दिया है। और दुनिया के किसी भी कोने में है तो भी अपनी रीडिंग ले सकते हैं। ओके, सो चलते हैं, बाय, टेक केयर, अपना ख्याल रखिएगा, अपने फैमिली का भी।